हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे class 8 exercise 4.5। Exercise 4.5 में हमारे पास क्या दे रखा है, आपका पूरा चैप्टर ही किस पे है, क्वाड्रिलेटरल, स्क्वायर, रोम्बस, इनके बारे में दिया हुआ है, पैरेललोग्राम के बारे में, ठीक है। अब इसमें हमारे पास क्या दे रखा है 4.5 में फर्स्ट क्वेश्चन है the square R E A D. एक हमें स्क्वायर ड्रॉ करना है, क्या, R E A D with R E is equal to 5.1 centimetre, जिसके अंदर आर ई आपको कितना दे रखा है, 5.1 सेंटीमीटर। अब देखो स्क्वायर है तो सभी साइड्स क्या होंगी, इक्वल होंगी, और सभी साइड्स इक्वल होंगी एंड सभी एंगल्स कितने डिग्री के होंगे, 90 90 डिग्री के। तो हम सबसे पहले क्या ले लेंगे, एक साइड ले लेंगे आर ई। आर ई हमें कितना गिवन है, 5.1 सेंटीमीटर। सबसे पहले हमने ड्रॉ किया आर ई के लिए कितना है, 5.1 सेंटीमीटर। ये हमने ड्रॉ किया 5.1 सेंटीमीटर और इसका नाम हमारे पास क्या है, आर, और ये हमारे पास क्या है, ई, आर ई। उसके बाद हमारे पास सभी साइड्स में क्या होता है, 90 डिग्री का एंगल होता है, 90 डिग्री का एंगल होता है। तो हम लगाएंगे यहाँ से, सबसे पहले हम 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। इसके ऊपर हमने 90 डिग्री का एंगल बना दिया, यहाँ पे रखा, ऐसे कट कर देंगे। फर्स्ट कट हमारा 60 का होता है और सेकंड है 120 का। फिर दोनों से हम आर्क से ऐसे कट कर देंगे, ठीक है। जो हमारे पास ये पॉइंट आया है इसको मिलाने के लिए हमने एक लाइन ड्रॉ की और ये हमारे पास जो लाइन है ये हमने ऐसा लाइन ड्रॉ की जो 90 डिग्री का एंगल बनता है। अब यहाँ भी आर ई हमारे पास कितना है, 5.1 सेंटीमीटर। अब ई से ए हमारे पास कितना होगा, ये भी 5.1 सेंटीमीटर होगा। तो क्या करेंगे, 5.1 सेंटीमीटर का कंपास ओपन करेंगे और कट लगा देंगे 5.1 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे जब हम रखेंगे तो ये कट कहाँ लगेगा आपके पास से, यहाँ लगेगा ये कट। इसको हम मिलाएंगे तो कहाँ आएगा हमारे पास, ये, ये हमारे पास क्या आ गया, point A, R E A. A से फिर हम ये यहाँ से फिर से 5.1 के लिए कट लगाएंगे, यहाँ पे लगेगा। इधर से भी हम 5.1 के लिए कट लगाएंगे, इधर लगेगा, ठीक है। तो ये पॉइंट भी हमारे पास क्या आ जाएगा, डी। अब सभी को हम मिला लेंगे, इससे जब हमने आर को मिलाया ये भी 5.1 हो जाएगा और जब हम इसको इधर मिलाएंगे तब भी 5.1 आ जाएगा। तो हमारे पास आर ई ए डी और सभी की सभी साइड्स हमारे पास कितनी हैं, 5.1 सेंटीमीटर, क्योंकि सभी साइड क्या होती हैं, स्क्वायर की इक्वल होती हैं। तो ये हमारे पास कितना आ गया, 5.1 सेंटीमीटर आ गई सभी साइड से। ये था हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट है हमारे पास question number two. Question number two में आपको क्या दे रखा है, ए रोम्बस, एक रोम्बस दिया हुआ है, whose diagonals are 5.2 centimetre and 6.4 centimetre long. पीछे भी किया था हमने एक ऐसा ही क्वेश्चन, उसमें भी रोम्बस था और डायगनल्स गिवन थे। अब भी हमारे पास क्या एक रोम्बस है और उसके डायगनल्स गिवन है। पहले हमने हमारे पास बड़ा जो डायगनल है वो कितना है, 6.4 सेंटीमीटर, तो हमने उसी से लिया कि सबसे पहले हम डायगनल्स की लेंथ ले लेंगे 6.4 सेंटीमीटर। ये हमारे पास डायगनल है 6.4 सेंटीमीटर, ड्रॉ कर लिया हमने 6.4 सेंटीमीटर। फिर जो डायगनल्स हैं वो एक दूसरे को कट करते हैं, कट करते हैं तो हाफ पे करते हैं। इसका हम बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। इसका जब बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे तो उस बाइसेक्टर के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हाफ से ज़्यादा कंपास ओपन कर लेंगे और एक बार हम इसका बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे, इधर भी ऐसे ही कट लगा देंगे। इसी तरह से सेम ऐसे कैसे कंपास को खुला रखेंगे और एक ऊपर की साइड और एक इधर की साइड, दो आर्क ड्रॉ किया हमने। जब हम इन दोनों आर्क के पॉइंट्स को ऐसे मिलाएंगे, इन दोनों पॉइंट्स को हम एक दूसरे से मिलाएंगे, ठीक है। ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हमने दो पॉइंट्स थे, दोनों को मिलाया। उसके बाद देखो ये जो आपके पास, ये तो हमारे पास एक डायगोनल है ए सी, हमने इसका नाम ले लिया क्योंकि इन्होंने नाम नहीं दे रखा, तो हमने क्या ले लिया ए बी सी डी एक रोम्बस है, तो ए सी डायगोनल हो गया और दूसरा क्या हो जाएगा बी डी। इधर हमने क्या ले लिया, बी ले लिया और इधर हमने क्या ले लिया डी। चॉइस है, इधर बी लो इधर डी लो, आपकी चॉइस है, कुछ भी नाम रख सकते हैं। अब देखो ये जो है ये भी हमारे पास जब यहाँ से कट करता है तो हाफ पे कट करेगा। It means जितनी भी हमारे पास टोटल इसका कितना देर का 5.2, तो 5.2 का हाफ कर देंगे 2.6, इससे ऊपर भी 2.6 और इससे नीचे भी 2.6। अब 2.6 के लिए कंपास ओपन करेंगे, ये हमारे पास क्या आ जाएगा 2.6, 2.6 है, यहाँ से जब हमने रखा तो ये आ जाएगा 2.6। इसी तरह से जब हम इस इधर करेंगे तो इधर भी क्या आ जाएगा 2.6 के लिए आ जाएगा आपके पास। दोनों के ये जो पॉइंट्स हैं, ये जो पॉइंट्स आ गए हमारे पास, इन दोनों पॉइंट्स को हम मैच कर देंगे। इधर से जब हम लेके आएंगे तो ए से हमने किसको मिला दिया, ये पॉइंट मिलाया, फिर इधर से जो ये था हमारे पास ए, इसको भी मिलाएंगे इसी पॉइंट से। अब रोम्बस है, रोम्बस की सभी साइड क्या होती हैं, इक्वल होती हैं, तो सभी की सभी साइड क्या हो जाएंगी इसकी इक्वल, ठीक है, ये आ जाएगा। और इसी तरह से फोर्थ पॉइंट हमारे पास, यहाँ से हम इसको करेंगे तो ये आएगा फोर्थ पॉइंट। अब हमारे पास क्या आ जाएगा आ ए बी, ये पॉइंट हमारे पास क्या होगा बी, और ये हमारे पास क्या होगा पॉइंट डी, ठीक है। इनको हम रफली और कोई भी नाम दे सकते हैं।
ऐसे करके इसको हटा दिया हमने, जो एक्स्ट्रा था उसको हमने इरेज कर दिया, ठीक है। ये हमारे पास क्या बन गया, एक रोम्बस बन गया जिसका नाम क्या है, ए बी सी डी। तो यही हमें ड्रॉ करना था, ये आपकी कंस्ट्रक्शन बता रखी है। Draw A C is equal to six point four centimetre, A C को हमने कितना ड्रॉ किया, सिक्स पॉइंट फोर सेंटीमीटर, और जो बी डी है वो कितना है, five point two centimetre. Draw the right bisector, इसका हमने राइट बाइसेक्टर ड्रॉ कर दिया। ए सी एट ई, कहाँ पर किस पॉइंट पे किया हमने इसको, ई पॉइंट पे, ठीक है। ड्रॉ टू आर्क्स, दो आर्क ड्रॉ कर दी हमने, किससे, सेंटर ई से, सेंटर ई से दो आर्क ड्रॉ कर दी 2.6 और 2.6 के लिए। To cut the previous diagonal at B and D, जो पहले वाला जो डायगोनल है उसको बी और डी पे कट करता है। Join A D, A B, B C and C D, दस, तो क्या बन जाएगा हमारे पास, ए बी सी डी एक रोम्बस, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास question number three. Question number three में आपको क्या दे रखा है, a rectangle with adjacent side of length five centimetre and four centimetre. Adjacent side, adjacent side कौन सी होती है, जो उसके साथ लगती है जो साइड, उसको हम क्या बोलते हैं, एडजेसेंट साइड से। अब एक रेक्टेंगल दे रखा है, रेक्टेंगल है तो उसके अपोजिट साइड से इक्वल होंगी, ठीक है। तो हमारे पास लेंथ क्या दे रखी है, एक फाइव एक फोर, तो हमारे पास फाइव फाइव और फोर फोर दोनों साइड मिल गई हमें। तो सबसे पहले हमने क्या कर लिया कि एड, हमने नाम नहीं दे रखा तो हमने क्या नाम रख लिया, पी क्यू आर एस। हमने पी क्यू एक लाइन ड्रॉ की और कितनी की हमने, फाइव सेंटीमीटर के लिए। सबसे पहले हमने फाइव सेंटीमीटर के लिए एक लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ से पी क्यू, और इसका नाम क्या रख दिया हमने, पी क्यू, ठीक है। और जो हमारे पास रेक्टेंगल होता है, रेक्टेंगल में कंडीशन क्या होती है कि उसके ऊपर कितने डिग्री का एंगल होता है, नाइन्टी डिग्री का एंगल होता है। तो अब हम इस पे नाइन्टी डिग्री का एंगल बना देंगे। यहाँ से हमने नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाया ऐसे, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट कट होगा सिक्सटी के लिए और इससे सेकंड जो कट लगाते हैं वो वन ट्वेंटी का होता है, फिर फर्स्ट कट से लगाया और ये हमारे पास जो सेकंड है आर्क है उससे लगाया। ये जो हमारे पास पॉइंट आया इस पॉइंट को हम करेंगे और ये हमारे पास पी क्यू कितना है, फाइव सेंटीमीटर। तो उसके बाद हमारे पास क्यू से आर, आर आएगा वो कितना आएगा, फोर सेंटीमीटर। तो यहाँ से हम पहले फोर सेंटीमीटर के लिए कट लगाएंगे कि फोर सेंटीमीटर कट कहाँ आएगा आपका, ये हमारे पास है फोर सेंटीमीटर, तो यहाँ आएगा फोर सेंटीमीटर। अब इसको मिलाएंगे हम, ये जो हमारे पास आर्क थी इसको हम यहाँ से मिलाएंगे तो हमारे पास ये कितना हो गया, फोर सेंटीमीटर। अब यहाँ भी हमारे पास फोर सेंटीमीटर है, ठीक है, कितना है ये, फोर सेंटीमीटर। तो इधर से जब हम कट लगाएंगे वो भी हमारे पास अपोजिट साइड से इक्वल होती हैं, तो यहाँ से जो हम कट लगाएंगे वो कितने पे लगाएंगे, फोर सेंटीमीटर पे। इधर से जो कट लगाएंगे ये कितना है, फाइव, तो ये लाइन भी कितनी होगी, फाइव। तो इससे जो कट लगाएंगे वो कितने का लगाएंगे हम, फाइव सेंटीमीटर का। इसको फाइव सेंटीमीटर ओपन कर लिया, यहाँ पे हम कंपास रखेंगे और इसको कट कर देंगे। ये हमारे पास कितने के लिए आया? फाइव सेंटीमीटर के लिए। अब हम इसको पॉइंट्स को मिलाएंगे। ये हमारे पास क्या है? पी क्यू, और ये इधर से जब हम इसको मिलाएंगे तो ये पॉइंट क्या क्या आ जाएंगे हमारे पास? P Q R and S. ये हमारे पास क्या बन गया? पी क्यू आर एस एक रेक्टेंगल, ठीक है। एक रेक्टेंगल ड्रॉ करके दिखाना था जो हमारे पास पी क्यू आर एस है। यहाँ भी अब हमारे पास इस पे कितने कितने डिग्री का है? नाइन्टी नाइन्टी डिग्री। ये फाइव सेंटीमीटर है, इसके अपोजिट साइड भी कितनी होगी? फाइव सेंटीमीटर। और क्या हुआ? ये फोर सेंटीमीटर है, तो ये भी हमारे पास कितना होगा? फोर सेंटीमीटर। नेक्स्ट है हमारे पास question number four. Question number four में देखो क्या दे रखा है आपको। क्वेश्चन नंबर फोर में गिवन क्या है? ए पैरेललोग्राम ओ के ए वाई। एक पैरेललोग्राम ड्रॉ करेंगे, उसका नाम क्या है? ओ के ए वाई, फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। ओ के कितना दे रखा है? Five point five centimetre and K A. अब देखो ओ के ए वाई कहीं से भी अगर हम ड्रॉ करना शुरू करेंगे तो मान लिए ओ के ए वाई, तो यहाँ क्या आ जाएगा? ओ के फिर ए और फिर वाई। तो ओ के हमारे पास कितना है? फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। के ए कितना है? फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो पहले ओ के ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। ओके करो ड्रॉ। ओके हमारे पास कितना दे रखा है? फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर ड्रॉ किया हमने ओ के। ये हमारे पास क्या आया? ओ एंड के फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब दूसरा हमारे पास क्या है कि अगर हम नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाते हैं तो कैसी होती है? रेक्टेंगल का होता है तो नाइन्टी से कम के लिए बना देंगे कोई भी एंगल। मान लिया हमने सिक्सटी डिग्री का एंगल बना दिया, ठीक है, हमारी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग होता है, हम बना सकते हैं। सिक्सटी डिग्री का अगर हम यहाँ पे एंगल बनाएंगे तो कैसे बनेगा? ये हमारे पास ऐसे आर्क लगाई, इस आर्क से जो हमने फर्स्ट कट लगाया वो किसके लिए होता है? सिक्सटी डिग्री के लिए, ठीक है। ये हमारे पास किसके लिए है? सिक्सटी डिग्री के लिए। अब के से ए की जो डिस्टेंस दे रखी है वो कितनी है? फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर हम कंपास ओपन करेंगे और कंपास ओपन करके कट लगाएंगे फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर के लिए। इधर आएगा कट। अब इसको मिलाएंगे हम के से ए को, ये हमारे पास ऐसे है, इसको जब हम मिलाएंगे तो यहाँ मिलेगा और इस पॉइंट का नाम क्या आ जाएगा आपके पास? के, और ये पॉइंट क्या आया? ए। अब देखो ओ के ये कितना है? फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ये कितना है? फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर। और पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड क्या होती है? इक्वल होती हैं। तो यहाँ से जो हम डिस्टेंस है ये फोर पॉइंट टू है, तो इधर से भी हमारे पास जो डिस्टेंस लगाएंगे वो किसके लिए लगाएंगे? फोर पॉइंट टू के लिए लगाएंगे। लेकिन यहाँ से जो लगाएंगे ये फाइव पॉइंट फाइव है, तो ये भी कितनी आएगी? फाइव पॉइंट फाइव। ये हमारे पास कंपास ओपन किया हमने फाइव पॉइंट फाइव के लिए और ए के ऊपर रख के हम ऐसे कट कर देंगे, ठीक है। ये हमारे पास जो कट है ये क्या आ जाएगा, वाई पॉइंट, क्या आ जाएगा, ओ के ए वाई। अब इसी पॉइंट को हम ओ से भी मिलाएंगे, ये मिला दिया ओ से, और इस पॉइंट को हम किससे मिलाएंगे, ए से। ए हमारे पास ये है ऐसे, तो ये क्या आ जाएगा, ओ के ए वाई। ओ के ए वाई क्या बन गया, एक पैरेललोग्राम। इसकी ये 5.5 है, ये 4.2, ये भी कितनी है 4.2 सेंटीमीटर, और इधर हमारे पास कितनी है 5.5 सेंटीमीटर। फिर आपसे पूछ रखा है is it unique, क्या ये एक यूनिक है? नहीं, इसके अंदर तो कुछ भी यूनिक नहीं आया, तो no it is not a unique नहीं है, एक यूनिक इमेज नहीं है। ये थी आपकी exercise 4.5। Okay, thank you.